भक्तों आपका स्वागत है हमारे चैनल में आज आपको बताते हैं कि कैसे आप नमक से कर सकते हैं वशी करण जी हाँ बेहत आसान उपाए आज आपको बताएंगे सिर्फ और सिर्फ नमक से आप कैसे पा सकते हैं अपने पुराने प्रेमी को अपने पती को आप अपने वश में कर सकते हैं या फिर कोई भी पुरुष जो आपके जीवन में है जो आपको भाव नहीं दे रहा है जो आपकी बात नहीं सुन रहा है आपके मन की बात को समझ नहीं रहा है और आपको भी उसे अपने मन की बात कहने में शरम आ रही है तो ये अब करना बेहदासान है, तो हमारा ये विडियो ध्यान से देखिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे, बेल आइकन को दबा दीजे, तो आज मैं आपको बताती हूं कैसे आप कर सकते हैं नमक से वशीकरन, जी हाँ आप देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे यह नमक लिया के बाद मैं आपको बताती हूं इसका पूरा तरीका क्या है, एक कागज ले लिजे और उस कागज पर आपको यह मंत्र लिखना है, यह मंत्र है, ओम, रीम, क्रीम, रामुन डाय, बिच्चे, दोस्तों यह जो मंत्र है, यह आपकी सारी परेशानियों को दूर करता है, जी हाँ, तो आपको यह मंत्र लेना है, और यह थोड़ा सा नमक आपको हतेली पर इस तरह से निकाल लेना है, उसके बाद आपको इस मंत्र को अभिमंत्रित करते जाना है, जी हाँ, यह जो नमक है इस नमक से आपकी सारी परेशानिया दूर हो जाएंगी, जी हाँ, तो इसे करने का तरीका बेहदासान है, आप सबसे पहले ये मंत्र देख लीजिए, इस मंत्र को कहीं कागस पर आप लिख सकती है, इसे आप लिख लीजिए, मंत्र है ओम रीम क्रीम चामुंडाय विच्छे, अब आपको शनिवार के दिन इस मंत्र का उच्छारन करना है, जी हाँ, इस मंत्र को लिख कर आप अपने सामने रख दीजिए, थोड़ा सा नमक आप देख सकते हैं, इतना नमक जो आपकी हथेली के बीच में आप इसे रख लीजिए, और उसके बाद आप इस मंत्र का उच करने के लिए, तो आप इस नमक को अपने हाथ में लीजिए, इस मंत्र को अपने सामने रखिए, शनिवार की रात्री दस से बारा के बीच में आप इसे कर सकती है, इस मंत्र को आपको पढ़ना है, और इस नमक पर फूकना है, जी हाँ, मंत्र को पढ़ना है, नमक पर फूक जो 108 मोतियों की माला होती है उसे आप हांत में लेकर और इसके बाद इस मंतर का जाब कर सकती है इस पर फूकते जाए और उसके बाद आपको ये नमक जो है इसका इस्तमाल इस तरह से करना है कि आपके घर के बाहर जो खिड़की है या आपके दर्वाजे के बाहर आपको इस जी हां अगर आप चाहती है आपके पती आपकी हर बात माने तो इस उपाय को शनिवार की रात्री जरूर कीजिए आपके पती आपकी हर बात मानेंगे किसी भी तरह की कोई समस्या नहीं होगी आपके पती अगर आपस नाराज हो जाते हैं चोटी चोटी बातों पर आपकी तो इस उपाय को आप कर सकती है, अपने प्रीमी को उपने जीवन में आपनाश्त, जो प्रुश द avait गज्छ के के उपर और भी भक्तों ने इसको आजमाया है और उसके बाद जब उन्हें अच्छा इसका रिजल्ट मिला उसके बाद ही हम अपने यूट्यूब के जो वीवर्स हैं उसके लिए इस वीडियो को बना रहे हैं तो आप लोग इसे जरूर कीजिएगा और आपको क्या करना है आ अगर आपकी खिड़की दक्षण दिशा में खुलती है तो सबसे अच्छा है नहीं तो आप एक काम कीजिए आप गेट से बाहर निकलिए और उसके बाद जिधर भी दक्षण दिशा है आपके घर में घर के बाहर निकलते जिधर भी आपको दक्षण दिशा दिखाई दे आप दक्षण तिशा की तरफ नमक को फेक दीजे, ध्यान रखिए ये फेकते समय आपको कोई देखे ना, उस समय पर आप इसे फेकिए, और पीछे पलटके बिल्कुल मत देखिएगा, इस तरह से आप ये उपाय कीजिए, अगर आपको कोई भी समस्या है, कोई भी डाउट ह तो आप हमारे नमबर पे हमें कॉल कर सकते हैं, ये आसान सा उपाय, आज हमने आपको बताया, आज आप इसे कीजिए, आज शनिवार है, आप इसे रात्री को इसे कर सकती हैं, ध्यान रखें दोस्तों, इसे आप अच्छे मन से कीजिएगा, कोई भी बुरा खयाल, कोई भी नेगेटिव एनरजी अपने अंदर मत रखिएगा, पूरी श्रद्धा विश्वास के साथ आप इसे करेंगी, तो आपको जरूर इसका फल मिलेगा, तो आज का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद भक्तों, मिलेंगे आगले वीडियो में,